तमाम मेरे दोस्तों को Asim hobbies and earning में बहुत बहुत खुश आमदीद। Welcome to Asim hobbies and earning. मेरे दोस्तों बाब, इस वक्त मेरे हाथ में आप जो coin देख रहे हैं ये Canada का ये coin है और आज की वीडियो में इस coin के हवाले से what about the front side of this coin, what about the back side of this coin, what about the images on this coin, what about the face value of this coin, year of issue this coin, what about the diameter, mass, thickness, shape, composition. Each and every information can be shared out regarding this Can- Canadian coin. And especially what about the price nowadays here in Asia, Pakistan and the worldwide. So please kindly subscribe my channel and press notification button to keep in touch next coming videos regarding coins. जैसा कि मैंने वीडियो के शुरू में कहा कि ये Canada का ये coin है, that is to be the front side of a Canadian coin. और इसमें जो आपको पोर्ट्रेट या पिक्चर्स नजर आ रही है वो Queen Elizabeth II की ये पिक्चर है। इसमें Elizabeth II का जो नाम है राउंड फॉर्म में है, इसमें मेंशन है। अब बात करते हैं इस coin की बैक साइड के हवाले से। That is to be the back side of a Canadian coin. और इसमें जो सेंटर में जो आपको पिक्चर नजर आ रही है that can represents the official symbol of a Canada. और ऊपर राउंड फॉर्म में है, इसकी जो फेस वैल्यू है ये 5 सेंट का है, ये coin है। और इसमें नीचे है Canada लिखा हुआ है। और ये जो coin है इशू हुआ ईयर 2012 का, ये 5 सेंट का है, ये Canada का ये coin है। अब बात करेंगे कि इस coin के diameter के हवाले से। इस coin का जो diameter है 21.21 mm diameter है। इस coin की जो थिकनेस है 1.76 mm थिकनेस है। और इस coin का जो वेट है या, या मास कह लें वो 3.95 ग्राम है। और ये खूबसूरत चमकता चमकता फ्रंट और बैक से ये शाइनिंग शाइनिंग आपको ये coin है, ये किस धात से मिलके बना है या किस कॉम्पोजिशन से मिलके बना हुआ है। ये जो coin है ये निकल प्लेटेड स्टील से है, ये coin है ये मिलके बना हुआ है। और it is to be a round shape coin. इसमें जो 5 cents है यहाँ लिखा हुआ है, राउंड फॉर्म में लिखा हुआ है।
और इसके जो एजिस हैं that is to be a plain और स्मूथ एजिस, जैसे कि आप ये देख रहे हैं। और अब बात फाइनली बात करेंगे कि अगर आपके पास ये Canada का ईयर 2012 का 5 सेंट का ये coin है तो Pakistan में ये जो coin है किस प्राइस में सेल आउट होगा। नॉर्मली Pakistan में ये जो coin है नॉर्मली आपको 4 से कुछ सात डॉलर तक के इस coin के मिल सकते हैं। डिपेंड्स अकॉर्डिंग डिपेंड्स करता है कि according to the condition of the coin, जिस तरह के ये शाइनिंग शाइनिंग चमक चमकता है, किसी किस्म का कोई स्क्रैच, कोई लाइनिंग, कोई इस तरह का डैमेज नहीं है, तो आपको ये जो coin है चार डॉलर तक मिल सकता है। और Pakistan से बाहर अगर आप किसी एशियन कंट्री में या वर्ल्ड वाइड आप coin सेल आउट करेंगे तो शिपिंग चार्जेस डाल के नॉर्मली साठ डॉलर तक है आपको Canada के 2012 के ये 5 सेंट के coin आपको मिल सकते हैं। और उम्मीद करेंगे कि मेरे देखने वालों को, चाहने वालों को आज की ये वीडियो Canada के 5 सेंट ईयर 2012 के coin की वीडियो पसंद आएगी। Bye from Asim Hobbies and Earning.